हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कहते हैं कुछ करने का जुनून लोगों को भीड से अलग कर देता है ऐसा ही कुछ कर दिखाया है सरहदी बार्मेर के एक युवा ने साल पहले अपनी निजी यात्रा के लिए विदेश गए सुशील सिंगल जो की बार्मेर के निवासी हैं उन्हें सिक्के और नोट इखटा करने का शौक चड़ा आज सुशील के पास देड़ सो देशों के सिक्कों और नोट का अनूठा संग्रा है अपने घर में आने वाले हर महमान को ये अपना अनूठा संग्रहन दिखाना नहीं भूलते हैं बार्मेर के हायर सेकेंडरी स्कूल रोड पर रहने वाले सुशील सिंगल बताते हैं कि दस साल पहले वो एक प्रदर्शनी देखने के लिए अपने पिता के साथ थाइलेंड गए थे वहां प्लास्टिक के सिक्के और नोट देखकर कुछ को वो अपने साथ भारत ले आए इसके बाद बस उन्हें वो नोट इखटा करने के जुनून चड़ गया आज 12 साल हो गए हैं वो इस अनूटे संग्रह को करने में लगातार जुटे हुए हैं उनके पास भारत के साथ साथ देश सो देशों के एक, दो, दस, बिस, सो, पांसो, हजार, दस हजार यहां तक कि 50,000 के साथ साथ 5 लाग के नोट और सिक्के मौजूद हैं इतना ही नहीं उनके पास एक 50 ट्रिलियर डॉलर का पॉलिमर नोट भी है सोशिल सिंगल बताते हैं कि उनके पास अफगानिस्तान, अनप्लाक्टिका, बेल्जियम, ब्राजिल, प्राकिस्तान, कॉलंबिया, इंडोनेशिया, इरान, इराग, कजाकिस्तान, कोरिया, नेपाल, शिलंका, जिमवाबवे, साथी अरब, भूटान, तिबबद और चीन के नोट सबसे जादा है, वहीं उनके पास जिमववे का 50 टिलियन डोलर का एक नोट है, और थाइलेंड का सबसे बड़ा नोट भी सोशिल सिंगल के अनूठे संगड़ा में मौजूद है, जागरुक टीवी के लिए बार्मेर से ठाकराराम मेगवाल की खास रिपोर्ट